गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स तो बच्चों, आज आपका जो पांचवा अध्याय है, कल हमने वीडियो में इस पाँचवें अध्याय से सजीवों का वर्गीकरण क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग थिंग्स या लिविंग क्रिएचर्स के बारे में हमने कल कुछ पढ़ाई की थी इस टॉपिक पर।
पंचो राम राम। अब देखिए सर, फिर हमारे यहाँ से गाड़ी आ रही है, एक हफ़्ते बाद फिर बनाए तो फिर आपको लगेगा कि यार क्यों सेव करके आए, हम पंद्रह दिन बाद बनाते हैं।
तो आज बच्चों देखते हैं इसी चैप्टर का जंतु के बारे में, जो हमारा जीव जंतुओं का वर्गीकरण है, वहाँ पर हमने चल रहे थे।
अभी ऐसे कंप्यूटर में रहे
तो आज इसी में टॉपिक है अगला अपना जंतुओं के बारे में कि जंतु कितने टाइप के होते हैं।
फिर आप धार्मिक आदमी
कल भी कुछ बातें इस पर टच हुई थी, तो आज मैं फिर से रिकॉल कर रहा हूँ आप लोग को कि जंतु क्या होते हैं। जंतु दो तरीके के मुख्यतः होते हैं, एक तो कशेरुकी और दूसरा क्या होते हैं अकशेरुकी। कशेरुकी मतलब जिनमें मेरुदंड या रीढ़ की हड्डी जिनमें पाई जाती है, वो ऐसे जीव या ऐसे सजीव या ऐसी प्रजातियाँ
आइए।
कशेरुकी वाले कहलाते हैं। तथा दूसरा है अकशेरुकी, जिसमें बच्चों मेरुदंड नहीं पाया जाता। क्या नहीं पाया जाता? ऐसे सजीव जिसमें मेरुदंड या रीढ़ की हड्डियां नहीं पाए जाते हैं, ऐसे प्राणी जो होते हैं अकशेरुकी कहलाते हैं। फिर से एक बार देख लीजिए, कशेरुकी कैसे होता, किसे कहते हैं? ऐसे जीव, ऐसे जीव या सजीव जिनमें रीढ़ की हड्डी या मेरुदंड पाया जाता है, उन्हें क्या बोलते हैं?
हमने अपने आँखों से देखा
कशेरुकी प्राणियों की श्रेणी में रखा गया है। और दूसरा है अकशेरुकी, ऐसे प्राणी या अथवा जीव या सजीव कह सकते हैं जिनको मेरुदंड या रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, जो बैकबोन आपके सबके सबके होती है, उनको नहीं पाई जाती है, उन्हें क्या कहते हैं बच्चे?
उन लोगों को लेकर के अपने साथ इलाज करवा, उनको विश्वास उनको विवाह करके अपने साथ इलाज करवाने के लिए
अकशेरुकी प्राणी कहते हैं या अकशेरुकी सजीव कहते हैं। देखिए इसमें कौन कौन से हैं कशेरुकी में। कशेरुकी में बच्चे देखिए, कशेरुकी में यहाँ पे थोड़ा हमने क्लासिफिकेशन किया है। पहला है मत्स्य, दूसरा है उभयचर, तीसरा है सरीसृप, चौथा है आपका पक्षी और पांचवा है स्तनपायी या स्तनधारी। तो इनको एक एक करके हम लोग समझते हैं क्या क्या चीज़ होती हैं, स्तनधारी क्या होता है या और भी चीज़ें क्या चीज़ें हैं।
भगवान है, अल्लाह है,
ठीक है, देखती हैं मत्स्य क्या होते हैं बच्चों।
सत्ता है, वो सत्ता है जो चला रही है।
मत्स्य मतलब मछली, क्या चीज़? मत्स्य मतलब मछली।
ये सोचिए,
तो मछली के बारे में हमने यहाँ पे देखना है, या कह सकते हैं जलचर या पानी में रहने वाले जीवों के बारे में हमें यहाँ मत्स्य से तात्पर्य, या कह सकते हैं या जलचर भी कह सकते हैं, कशेरुकी में जलचर भी आते हैं, वही चीज़ मत्स्य लिख रखा है।
ट्रेन चलती है, नहीं ये अलग
तो देखते हैं बच्चों, जो जल में जीवन मतलब जल में निवास करने वाले जीव जंतु होते हैं वो मत्स्य की कैटेगरी में आते हैं, या कह सकते हैं जलचर वो प्राणी कहलाते हैं।
वही
इनका संभव, इनका जो जीवन है बिना जल के संभव नहीं है।
आप देखिए
क्यों?
लेकिन कहीं ऐसा नहीं होता है कितने आदमी पहुंच जाएं कि ट्रेन में पूरे आदमी आ जाएं।
क्योंकि इनके जो गलफड़े या श्वसन इंद्रियां, इसके श्वसन अंग होते हैं, या जो श्वसन के लिए इनके पास अंग होते हैं, वो क्या करते हैं, उनके गलफड़े क्या करते हैं बच्चों, जल में जो घुलित वायु होती है उसको ग्रहण करते हैं।
क्रमशः सब चल रहा है। हम आप जाएंगे ट्रेन में बैठने के लिए, किसी ट्रेन ऐसे खड़ी होता है, फिर थोड़ा सा थोड़ा
इसलिए ऐसे जीव जंतु जल में ही निवास करते हैं। इसमें कैसा है देखिए बच्चों, क्या है, जैसे आपका मछली है, मछली क्या होते हैं, श्वास लेने के लिए गलफड़े एक विशेष तरह के अंग रहते हैं, गलफड़े जिन्हें बोलते हैं। तो ये क्या करते हैं, यही गलफड़े इसको पानी के अंदर श्वसन लेने में आसानी प्रदान करते हैं। इसी प्रकार से और सारी मछलियाँ हैं जो कह सकते हैं, जैसे वेल, शार्क, सील, ये सब सारी भी, ये सब क्या है बच्चों, ये सारी चीज़ें जल में रहने वाले प्राणी की विशेषता है। इसी प्रकार से देखते हैं बच्चों, इनका जो शरीर होता है ये शल्क मतलब चिकना आकार का होता है, मतलब इसकी जो शरीर की बाहरी त्वचा होती है, बाहरी स्किन्स होती है, वो चिकनी तरह होती है तथा नौका आकार की होती है। नौका आकार होने का क्या बेनिफिट मिलता है इन जंतुओं को? इनको पानी में आसानी से तैरने में सरलता हो जाती है। क्या हो जाती है? पानी से इनको आसानी में हो जाती है वहाँ पे तैरने में या अपना एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रेवल करने में। ठीक है, आगे देखते हैं बच्चों, दूसरा है उभयचर। उभयचर देखिए यहाँ पे मत्स्य वाला हम जलचर भी कह सकते हैं इसको। दूसरे उभयचर मतलब उभय मीन्स होता है दोनों, दोनों में चल, दोनों मतलब कैस में, थल में, थल मीन्स जमीन में, प्लस जल मीन्स पानी में। ऐसे जो जीव जंतु हैं जो पृथ्वी पर या जमीन पर तथा पानी दोनों में अपना विचरण करते हैं या निवास कर सकते हैं या रह सकते हैं कह सकते हैं या मूल निवास बना सकते हैं, वो क्या कहलाते हैं, ऐसे प्राणी उभयचर की श्रेणी में आते हैं। एक बार फिर देखते हैं बच्चों, ऐसे जीव जंतु या ऐसे प्राणी जो थल और थल पर और जल में दोनों जगह निवास कर सकते हैं या रह सकते हैं, वो उभयचर प्राणी कहलाते हैं। इनकी श्रेणियों में देखते हैं बच्चों, जैसे कि आप लोग देखते हैं कछुआ है, कछुआ देखते हैं कि पानी में भी तैर लेता है और ज़मीन पे भी चल लेता है। इसी तरह मगरमच्छ है, आप लोग आसपास में तो देखे नहीं होंगे लेकिन टीवी में या मोबाइल्स में कहीं देखे ही होंगे, बुक्स में भी आप पढ़े होंगे कि ये दोनों जगह रह सकता है। ये पानी में भी रहने में अपने आप को समर्थ, इसको अनुकूल, इसको कोई दिक्कत नहीं होती तथा ज़मीन पर भी रहने में इसे कोई समस्या नहीं होती है। इसके और इसी प्रकार से ऊद बिलाव है, सील मछली है, ये सब क्या है, ज़मीन पर और पानी दोनों स्थानों पर आसानी से रह सकती हैं या अपना निवास कर सकती हैं या क्रियाकलाप कर सकती हैं। तो इसलिए इन सभी प्राणियों को सजीव प्राणियों को कह सकते हैं, इनको उभयचर प्राणी की श्रेणियों में रखा गया है। आगे देखते हैं बच्चों, इनके आगे आगे आते हैं सरीसृप। सरीसृप मतलब जिनका शरीर सृप मतलब ऐसे प्राणी या ऐसे सजीव जो क्या हो, रेंग करके चले। कहाँ पे? जमीन पर। ऐसे प्राणी या जीव जंतु जो जमीन पर रेंग कर चलने वाले होते हैं उन्हें सरीसृप प्रजातियों में रखा जाता है। इसमें जैसे आपका सांप हो गया, कछुआ भी आ जाता है क्योंकि ये भी रेंग कर ही चलता है, छिपकली है, गिरगिट है और बहुत सारे जीव जंतु हैं जो कि सरीसृप प्रजातियों में आते हैं। आगे देखते बच्चों, इसमें सरीसृप में क्या रहता है, घड़ियाल, अजगर, ये भी सारी चीज़ें आती हैं। उसके बाद है पक्षी। पक्षी मीन्स बर्ड। बर्ड के बारे में देखते हैं बच्चों, बर्ड्स क्या होती हैं, हम लोग देखते हैं कि आसपास अपने चारों तरफ कह सकते हैं। खुले आकाश में क्या होता है बच्चों कि पंछियाँ उड़ती हैं। कहाँ उड़ती हैं? खुले आकाश में। इनके जो शरीर की संरचना होती है वो खोखली हड्डियों से होती है। कैसे? खोखली हड्डियों से बनी होती है, जिनमें कह सकते हैं कि वायु या कह सकते हैं वो हड्डियाँ क्या होती है, ये जो खोखली हड्डियाँ होती हैं इनके शरीर को हल्का बना देती हैं। क्या बना देती हैं? हल्का। हल्का बनाने से क्या होता है बच्चों, इनको वायु में या खुले आकाश में कह सकते हैं या नभमंडल में इनको उड़ने में आसानी होती है। ठीक है बच्चों, क्योंकि यदि ये भर भरी हुई हड्डियाँ रहेंगी तो क्या होगा, इनका वजन ज़्यादा रहेगा और इनको आकाश में या हवा में उड़ने में आसानी नहीं होगी। तो इसकी सुविधा के लिए इनकी शरीर की संरचना होती है खोखली हड्डियों से होती हैं। ये जो ऐसे पंछियों में बहुत सारे आपको है, जैसे मोर है, थोड़ा मोर हैवी होता है लेकिन वो भी उड़ लेता है। तोता है, कौवा है, कोयल है, बहुत सारे ऐसे पंछी हैं जो आकाश में उड़ते हैं। कुछ अन्य पंछी है या पक्षी कह सकते हैं जो कि उड़ नहीं पाते, पंख होते हुए भी या पक्षी की श्रेणी में होते हुए भी वो उड़ना नहीं पा, उड़ने में असमर्थ होते हैं। जैसे कैसे हैं, जैसे मुर्गी है, आप देखेंगे मुर्गी या मुर्गा, इनको ज़्यादा उड़ना हुआ तो ये उड़ने में समर्थ नहीं है, इनको समर्थकता नहीं है, ये प्रकृति में या कह सकते हैं खुले नभमंडल में नहीं उड़ पाते। यदि बहुत रेयर केस में कहीं उड़ने की जरूरत पड़ी तो थोड़ा बहुत दूर, दो चार पाँच फुट या कह सकते हैं दो चार मीटर ऐसे ही बस लॉन्ग इतना ही ज़्यादा उड़ पाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। इसी प्रकार है शुतुरमुर्गी ऐसा पंछी है, इतना हैवी या भारी होता है कि ये बिल्कुल उड़ नहीं सकते। ये सब क्या करते हैं, केवल दौड़ते हैं, पैदल ही चलते हैं या ज़मीन पे कह सकते हैं इनका जो उड़ने की प्रक्रियाएँ नहीं होती, इतने इनका वज़न ज़्यादा होता है कि इन वज़न के कारण से इनका पंख इनके शरीर का लोड नहीं उठा पाता, इसलिए इनके पैर क्या होते हैं, मजबूत होते हैं और ये, ये पैदल ही चलते हैं, कह सकते हैं पंजों से ज़मीन पर ही अपना भ्रमण करते हैं, भोजन की तलाश इत्यादि जो भी पूर्ति करना है तथा से जानवरों से जो भी सुरक्षाएँ होनी है ये अपने पैरों के माध्यम से ही उनको पकड़ते हैं या उनसे बचते हैं। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं बच्चों, पंछियों में बहुत सारे भी हैं, पक्षी बहुत बड़े-बड़े भी होते हैं, बहुत छोटे-छोटे भी होते हैं। आगे देखते हैं स्तनपायी या स्तनधारी। कौन से बच्चों? स्तनपायी या स्तनधारी, ये हमारा कशेरुकी की श्रेणी में पांचवा है। इसमें देखते हैं बच्चों, वे जीव जंतु स्तनपायी या स्तनधारी में वे जीव जंतु जो आते हैं जो क्या करते हैं बच्चों, अपने बच्चों को जन्म देते हैं तथा उनको दुग्धपान कराते हैं। क्या कराते हैं? दुग्धपान या दूध देते हैं, जैसे गाय, भैंस, मनुष्य, ठीक है, और शेर से चीता, ये सब जो प्रजातियां हैं इसी तरह से इनमें जो फीमेल्स होते हैं उनमें क्या होता है, अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं ये सभी, तो स्तनधारी कहलाते हैं ये सब। ये सब क्या होता है बच्चों, ये जो स्तनपायी स्तनधारी होते हैं और <clears throat> ये सब ज़मीन पर निवास करते हैं और अपने भोजन आदि की तलाश के लिए एक स्थान पर दूसरे स्थान तक जाते हैं तथा इनको रहने के लिए इनका कोई ना कोई निश्चित स्थान ज़रूर होता है। ये किसी ने जैसे कि शेर कहाँ रहता है, मांद में रहता है, मनुष्य कहाँ रहता है, घरों में रहता है, या झोपड़ी झुग्गी जो भी है जैसा है, कच्चा या पक्का जैसा भी है, वो उसमें बनाकर अपना निवास स्थान करता है। और इसी प्रकार से अन्य जो जीव स्तनपायीधारी हैं, कहीं ना कहीं उनका कुछ ना कुछ निवास स्थान होता है, जो कि बच्चे देते हैं और उसके बाद उनको दूध पिलाकर उनका भरण पोषण करते हैं शुरुआत में। जबकि यहाँ पे पक्षी वाले में है, पक्षी में क्या होता है कि पक्षी तो दो तरीके से बच्चे कह सकते हैं, द्विज होते हैं, ये अंडे के द्वारा भी होते हैं या डायरेक्ट भी बच्चे ही देते हैं। जैसे चमगादड़ ऐसे हैं कि स्तनपायियों की श्रेणी पक्षी होते हुए भी ये स्तनपायी के या स्तनधारियों के श्रेणी में आता है, क्योंकि अपने बच्चों को अंडे नहीं देता, क्योंकि इसके बच्चे डायरेक्ट अपने ही समान बच्चे देता है, ठीक है। और एक इन दोनों में पंछी और स्तनधारी में एक मुख्य अंतर कह सकते हैं कि आ, कौन से अंडे देंगे और कौन से अपने ही समान बच्चे देंगे। तो अंडे के लिए तो ऐसे जीव जंतु होते हैं जिनके कान क्या होते हैं, बाहर ही निकले होते हैं। क्या निकले होते हैं? कान यदि शरीर से बाहर की ओर निकले हैं तो वो क्या करते हैं, अपने ही समान बच्चों को पैदा करते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं। लेकिन जिन जीवधारियों या पंछी या स्तनपायीधारियों में से, स्तनधारियों में से यदि उनके कान, यदि उनके कान बाहर निकले हुए हैं तो अपने समान बच्चे देते हैं, यदि उनके कान बाहर नहीं निकले हुए हैं तो कह सकते हैं कि वो अंडे देते हैं। ठीक है बच्चों, तो आज के इसके बाद आता है आकशेरुकी बच्चों। आकशेरुकी में क्या होता है, यहाँ पे भी कुछ हम लोग पढ़ लेते हैं। आकशेरुकी में स्टार्टिंग बताया भी गया था, फिर भी यहाँ पे देख लेते हैं। जिन जीव यहाँ कहते हैं जिन जीव जंतुओं या सजीवों के मेरुदंड या रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती वो आकशेरुकी श्रेणी में आते हैं। इनमें जैसे उदाहरण के रूप में ले सकते हैं केचुआ है आपका, जोक है, इन सब में भी नहीं होता है। इसी तरह से आपका घोंघा है, जेलीफिश है, या कह सकते हैं एक झींगा मछली टाइप में आती है, उसमें भी हड्डियां नहीं पाई जाती है। तो ये उसी सब की श्रेणियों में आते हैं। अब देखते हैं बच्चों परजीवी, क्या चीज़, परजीवी। परजीवी के बारे में देखते हैं। परजीवी क्या होते हैं? परजीवी ऐसे जंतु होते हैं जो कि अपने भोजन के लिए दूसरे पर निर्भर करते हैं। कह सकते हैं दूसरे पर निवास रहकर या दूसरे पर निर्भर रहते हैं या दूसरे के शरीर में रहते हैं अपने भोजन के लिए। पूरा सारी उनकी निर्भरता किस पे रहती है, दूसरे के ऊपर। तो ऐसे जीवों को क्या कहा जाता है, परजीवी कहा जाता है। परजीवी में जैसे देखते हैं कि कोई जंतु है या कोई सजीव है तो उस पर कुछ ना कुछ छोटे मोटे जीव या छोटे मोटे कीड़े रहते हैं, जैसे जू, पिस्सू, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, परजीवी। इसी प्रकार से जैसे आपका जोंक ही है, जोंक भी क्या होता है बच्चों, ये भी एक तरह का परजीवी है जो कि दूसरे पर ही निर्भर रहता है। इसी प्रकार से और भी कई सारे परजीवी हैं, जैसे हमारे पेट के अंदर क्या होता है, कभी कोई दस्त लग जाते हैं। क्या होता है, बारिश के दिनों में यदि हम दूषित पानी पी लेते हैं या दूषित भोजन का ग्रहण कर लेते हैं तो क्या होता है, दस्त लग जाते हैं। ये कारण क्या होता है कि आपके शरीर में अमीबा जो एक छोटा सा परजीवी रहता है वो आपके शरीर में या फीता क्रीम होते हैं, ये आपके शरीर में इंसर्ट हो जाते हैं, आपके पेट के अंदर या आंतों के अंदर ये अपना क्या करते हैं, इनका जन्म हो जाता है, ये बन जाते हैं और ये अपना, जिसके कारण से क्या हो जाता है, जो आप खाते पीते हो ये उनको खाना लगता है, वो उसको खाते हैं और उनके द्वारा जो बीट्स होते हैं, जो उनके मलमूत्र होते हैं, वो आपको शरीर में लगता है। तो क्या होता है, इसके कारण भी आपके दस्त लग जाते हैं, या कह सकते हैं कि आपका शरीर सूखने भी लगता है। आप जो खाया पिया, काफ़ी बच्चे होते हैं कि वो खाना तो खाते हैं, पौष्टिक आहार भी खाते हैं, नियमित समय पर भी खाते हैं, लेकिन शरीर बनती नहीं है। तो क्या होता है, इन सब परजीवी कारणों से तो उनके शरीर में जो पोषक तत्व शरीर को मिलने वाला होता है वो किन को मिल जाता है, उन परजीवियों को द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है, जिसके कारण से उनके शरीर की ग्रोथ नहीं हो जाती है, उनके शरीर का समुचित विकास नहीं होने पाता है। यदि वो सब कुछ खाएं तब भी नहीं हो पाता है। तो ऐसा इन परजीवियों के कारण से होता है। तो बच्चों, आज जो सजीवों का वर्गीकरण था, आज हमने इतने ही टॉपिक तक पढ़ते हैं। नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं आगे चीज़ें जो टॉपिक छूट रह गई हैं उनको कवर करते हैं। ठीक है, thank you.